तो चलिए आज हम बना रहे हैं मटर की आपके लिए ये ज़बरदस्त खस्ता कचौड़ी, एकदम हलवाई स्टाइल आपके लिए, जो आप घर में बहुत ही आसान रेसिपी के संग बना सकते हैं। देखिए शानदार मटर का गर्मा गर्म कचौड़ी की सबसे आसान रेसिपी आज हम आपको दिखाने वाले हैं। तो चलिए हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे मटर और धनिया। यस, धनिया एडिशनल है, अगर आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, पर धनिया का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है मटर की कचौड़ी में। तो हमने यहाँ एक बोल जो सीज़न के मटर हैं वो लिए हैं हमने, फ्रेश मटर। साथ में हमने यहाँ पर हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट भी अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं। आप फ्रेश जिंजर और फ्रेश हरी मिर्च को कूट के भी डाल सकते हैं और उसको दरदरा हम ग्राइंड करके ले आएँगे। देखिए दरदरा इसको एक बार हमने पीसा यहाँ पर और ये हमारा मटर की कचौड़ी का मसाला बन गया। अब हम आपको बताते हैं, जब आपके पास बिल्कुल टाइम नहीं है ना और मटर की कचौड़ी खाने का मन कर रहा है, सकरात आ रहा है, पोंगल आ रहा है, तो आप फटाफट कैसे बना सकते हैं। बहुत सिंपल रेसिपी है। देखिए अब यहाँ पे हम खड़ा धनिया डालेंगे, यानी कि होल कोरिएंडर सीड्स को हमने कूट लिया है हमाम दस्ते में। ये रोस्टेड क्यूमिन सीड्स पाउडर थोड़ा सा। अब हम इसमें डालेंगे फेनल सीड्स यानी कि सौंफ। ये सब हम वन टीस्पून हम डालेंगे। और अब हमारा ये जो हमने दरदरा मसाला पीसा है वो हम यहाँ पर डाल लेंगे। तो ये उन लोगों के लिए जो इनके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है और घर में कुछ आपको स्पेशल बनाना है, फटाफट बनाना है, तो ये वाला जो स्टेप रेसिपी है ये आपके लिए परफेक्ट है। और ये देखिए अब इसको मिक्स कर लेंगे यहाँ पर। हाय शानू जी, हाय कुशाल जी, हाय मीनू जी, हाय शिप्रा जी, हाय कविता जी, प्याली जी, रीना जी। और हम इसको बनाएंगे बिल्कुल कम ऑयल में, बिल्कुल नाम मात्र का ऑयल इसमें यूज़ होगा, आप देखिएगा। अब हम इसमें डालेंगे नमक और साथ में अब हम डाल रहे हैं यहाँ पे टर्मरिक यानी कि हल्दी। जो भी आपके मसाले हैं, red chilli powder as per your taste आप इसमें डाल सकते हैं। गरम मसाला बहुत ज़रूरी है। अगर आपको भी मुंह में पानी आ रहा है, मटर का सीज़न चल रहा है और आपका भी मन कर रहा है खाने का, तो लाइक शेयर ज़रूर करिए और बताइए ज़रूर। आज हम इसको बना रहे हैं हमारे फिलिप्स के एयर फ्रायर में, बिल्कुल तेल यूज़ नहीं करके और एकदम फ्राइंग से भी ज़्यादा अच्छा बनेगा। जो तल कर हम कचौड़ी बनाते हैं जिसमें इतना सारा तेल पीती है कचौड़ी, उसके बिना आज हम यहाँ पे बनाएंगे एकदम मस्त वाली कचौड़ी। और ये देखिए अब ड्राई अमचूर पाउडर। और ये देखिए अब ये हो गया ये स्टेप उन लोगों के लिए जिनके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है। अब आपको चाहिए कि नहीं, आपके घर वाले बोलें कि बिल्कुल। अब हम इसमें डालेंगे सिका हुआ बेसन। आप बेसन का उतना सेकना है आपको स्लो फ्लेम पे जब तक कि उसकी स्मेल नहीं चली जाती। तो ये एक चम्मच हमने बड़ी चम्मच यहाँ पे डाला है। और ये देखिए ये वाला, अब ये वाला जो मिक्सचर है उन लोगों के लिए जब फटाफट आपको बनाना है, पर अगर आपके घर वाले बोले कि आपके घर वाले बोले कि आपको रेस उनको चाहिए बिल्कुल हलवाई स्टाइल, तो फिर आप उसके लिए आपको अब हम एक ऐसा स्टेप बताएँगे, अगर आपको बहुत पर्टिकुलर है और वो कहते हैं नहीं नहीं हमें तो बिल्कुल बाज़ार जैसे ही करो, तो आप क्या करिए, हमने यहाँ पे एक चम्मच घी लिया है और यहाँ पर अभी हम डालेंगे हमारे खड़े मसाले, जो हमने स्टेप सारे मसाले वहाँ डाले, इसको बस अब हम सेक लेंगे और कुछ नहीं करेंगे। तो आप देखिए, आप कच्चा मटर का मसाला भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जब आप फ्राइंग करते हैं या आप एयर फ्रायर कर रहे हैं ना, तो वो मसाला सिक जाएगा कचौड़ी में आसानी से। पर अगर आपको बिल्कुल बाहर का स्टाइल का चाहिए तो इसको हल्का सा सेक लीजिए। हाय सुजन जी, हाय शानू जी, कहाँ कहाँ से देख रहे हैं कमेंट्स में ज़रूर बताइए। हाय मोनी जी, शिप्रा जी, अगर आपको भी खाने का मन कर रहा है तो लाइक शेयर ज़रूर करिए। और ये देखिए यहाँ पर अब हम सिका हुआ बेसन डालेंगे। सिका हुआ बेसन आप डाल सकते हैं, और अगर आप कच्चा बेसन डालें तो उसको एक दो मिनट यहाँ पे सेक लीजिए, वो भी आप कर सकते हैं। हमारे पास सिका हुआ बेसन रहता है, इसलिए हम सिका हुआ बेसन यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, नहीं तो इस स्टेप पे कच्चा बेसन डालिए और एक से दो मिनट यहाँ पर आप कर सकते हैं। और फिर अब हम हमारे नमक, मिर्ची, हल्दी सारे मसाले इसमें डाल लेंगे और फिर हमारा जो मिक्सचर है वो हम यहाँ पे डालेंगे। और गरम मसाला देखिए यहाँ पे बस कुछ नहीं करना, हमने जो स्टेप आपको कच्चे मसाले के दिखाए वो आप सेक लीजिए। इसको आपको करीब आठ से नौ मिनट स्लो फ्लेम पे यहाँ पे सेकना पड़ेगा। अब हमारे दरदरे मसाले को इसमें डाल देंगे। अब इसको आठ से नौ मिनट सेक लीजिए। बिल्कुल हलवाई ऐसे ही बनाते हैं, बाहर के मसाले को सेकते हैं, पर मैं बता रही हूँ टेस्ट में ज़्यादा डिफरेंस आएगा नहीं आपको। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप वो भी बना सकते हैं, कच्चा आप बिल्कुल डाल सकते हैं, क्योंकि वो जब 20 मिनट वो फ्राई होगी या एयर फ्रायर में हम बना रहे हैं जैसे, तो वो उसमें सिक जाएगी। तो अब इसको स्लो फ्लेम पे आठ से नौ मिनट करिएगा और आपका जो मसाला है वो ऐसा दिखेगा। देखिए तो ये सिका हुआ मसाला हो गया। तो यहाँ पे हमने दोनों रेसिपी आपको बता दी है। तो चलिए अब आपको हम ये सिंपल सी, अब देखिए सबसे खास बात यह है कि हम गिल्ट फ्री होके खा सकते हैं, क्योंकि इसको हम एयर फ्रायर में बना रहे हैं without any without any using oil. मतलब क्योंकि आप जब डीप फ्राई करते हैं तो वो स्लो फ्लेम पे मटर की कचौड़ी इतना तेल पीती है कि आपको भी, आप, आप भी कॉन्शियस हो जाएँगे। तो हम यहाँ पे आटा लगा लेते हैं। हमने देखिए यहाँ पे मिक्स लगाया है, हमने वन इस टू वन का रेशियो लिया है मैदा और ऑल पर्पस फ्लावर और गेहूँ का आटा। आप चाहें तो सिर्फ मैदा का भी बना सकते हैं और गेहूँ का आटा भी बना सकते हैं। और ये देखिए अब इसमें हमने सॉल्ट डाला और फिर अब हमने इसमें अजवाइन डाली, क्रश करके अजवाइन डाल दीजिए यहाँ पर, ये अच्छा रहता है। कभी भी आप कचौड़ी बनाएं तो ज़रूर डालिए। और इसमें अब हम घी डाल रहे हैं मोइन के लिए, दो बड़ी चम्मच यहाँ पे डाला है। और देखिए अब इसका आटा लगा लेंगे मीडियम कंसिस्टेंसी का, नॉर्मल पानी को यूज़ करके इसका आटा हमने लगा लिया है। हम आपको दिखा देते हैं यहाँ पर मीडियम कंसिस्टेंसी का आटा आपको यूज़ करना है। ये देखिए तो अब यहाँ पर ये हमने मीडियम कंसिस्टेंसी का आटा लगाया है, इसको 15 मिनट के लिए रेस्ट करिए। अब चलिए कचौड़ी हम यहाँ पे बनाते हैं। अब देखिए ये 15 मिनट रेस्ट कर लिया है तो इसमें क्या है, ग्लूटन अच्छे से राइज हो गया है, तो कचौड़ी आपकी एकदम फूली फूली बनेगी यहाँ पर। तो देखिए अब यहाँ पर इसका, अब हम यहाँ पे आपको बॉल्स बनाना सिखाते हैं। तो ये देखिए ये हमारा जो कच्चा मसाला है उसके ऐसे राउंड राउंड बॉल्स हमें बना लेने। एक बॉल हम इसका बनाएंगे, एक बॉल हमारे, देखिए एक बॉल हमारे ये जो सिका हुआ मसाला है, जो भी आप बनाना चाहिए, देखिए डिफरेंस ज़्यादा पता चलेगा नहीं आपको, तो इसलिए मैं तो बोल रही हूँ अगर आपके पास टाइम कम है तो आप कच्चे मसाले की भी कचौड़ी फटाफट बना लीजिए, आखिर खाने को तो मिलेगी ना, 10 मिनट आपके यहाँ पे सेव हो जाएंगे। अभी कचौड़ी को हमने ये हाथ से ऐसे करा और देखिए अब यहाँ की खास बात आएगी, एकदम खस्ता कचौड़ी जो आपकी यहाँ बनने वाली है। इतना सिंपल प्रोसेस है, एयर फ्रायर मुझे इसलिए अच्छा लगता है, इसमें 90% लेस ऑयल यूज़ होता है। मैं एक की जगह दो कचौड़ी आसानी से खा सकती हूँ बिना किसी गिल्ट के। और ये देखिए अब इसको प्रेस कर लिया तो ये हमारी यहाँ पे एक कचौड़ी यहाँ पे बन गई है। तो अभी हम इसमें प्रीसेट मेन्यू की तरफ चलेंगे, प्रीसेट मेन्यू की तरफ चलेंगे। तो चलिए बताइए किस किस को अच्छा लग रहा है यहाँ पर, तो ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए ये इसमें, ये तो मेरे लिए जन्नत है, ये प्रीसेट मेन्यू है, डिजिटल है, तो इसमें अलग-अलग ऑप्शंस दे रखे हैं, बेकिंग, फ्राइंग, केक, सबके आपके ऑप्शंस दे रखे हैं, तो आप चूज़ कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे फ्राइंग का करेंगे और फिर अब इसको हम 180 डिग्री पे 20 मिनट्स के लिए रख देंगे। और देखिए डीप फ्राइंग अगर आप करते हैं तो आपको खड़े रहना पड़ता है, पर एयर फ्रायर की खासियत यह है कि आप मल्टीटास्किंग कर सकते हैं। 20 मिनट रखिए, आपकी कचौड़ी 20 मिनट बाद बन के निकल जाएगी। और अब हम इसको प्री हीट करने की भी हमें ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। और हल्का सा यहाँ पे हमने ग्रीस करा और ये देखिए बस इतना ही ऑयल लगता है इसमें आपकी कचौड़ी में। आप डीप फ्राइंग जो स्लो फ्लेम पे करते रहते करते रहते वो कितना तेल पीती है हलवाई क्या आप समझ सकते हैं। अब ये बस इतना ऑयल लेके हम हमारा यहाँ पर सेट कर देंगे। और सबसे अच्छी बात, अब आप सोच रहे होंगे एयर फ्रायर में आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये फ्राइंग जो होती है ना, बिल्कुल आपको पता नहीं चलेगा कि बिना फ्राई करे, बिना तेल के आपके घर वालों को गारंटी पता नहीं चलेगा। वो क्यों होता है ना, क्योंकि ये फिलिप्स का जो रैपिड एयर टेक्नोलॉजी है, उनका पेटेंट है, जिसमें ऊपर से नीचे एयर जाती है और नीचे से ऊपर जाती है, तो एकदम इवन कुरकुरी कचौड़ी आपके बन के निकलती है। तो अब 20 मिनट्स हम कर देंगे इसको। देखिए यहाँ पर ये देखिए टेम्परेचर भी आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, कितना कन्वीनियंट है यहाँ पर। और ये 20 मिनट्स के लिए अब इसको हम यहाँ पर स्टार्ट कर देंगे।
और देखिए स्टार्ट हो गया। अब आपको कुछ नहीं करना, 10 मिनट बाद आप चेक कर सकते हैं अपनी कचौड़ी को ऐसे खोलकर बीच में अगर आप चाहें तो थोड़ी ग्रीस के लिए और हल्का सा ऑयल ऐसे लगा सकते हैं। ये 10 मिनट्स के बाद आपको करना है। और देखिए ये बंद हो गया है और फिर कितनी कम वॉइस इसमें नॉइज़ आती है, आराम से चल जाता है। और ये देखिए यहाँ पर गर्मा गर्म खस्ता कचौड़ी आपके लिए रेडी है। मटर की बिन इतना सा कम तेल हमने यूज़ करा है और कोई बोल सकता है कि ये बिना फ्राई करे बनाइए। अगर आपका भी मन कर रहा है तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। जो दिखता है वो ही बनता है जायका का तड़का में। हाय मनीषा जी, दिव्या जी, सुकन्या जी, अनु जी दिल्ली से देखने के लिए thank you so much. Chandni ji, Poonam ji, Nisha ji, good to see all of you watching. Like बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। मिलेंगे दोबारा। Bye bye everyone.